और उत्तराखंड पी एस सी में लेक्चरार के पद पर इंटरव्यू में सिलेक्शन कराने का झांसा देकर एक आरोपी ने RAJASTHAN के पूर्व उप मुख्यमंत्री सचिन पायलट के नाम पर सोलह लाख रुपए की ठगी की। सरकारी नौकरी में सिलेक्शन नहीं होने पर अब आरोपी फरार है और पीड़ित को पुलिस ने मामला दर्ज कराने पर जाने से जान से मारने की धमकी दी जा रही है। धौलपुर जिले में पीड़ित ठाकुर दास बंसल ने रिपोर्ट में बताया है कि उसके घर में किराए पर रहने वाला आरोपी विनोद कुमार ने उत्तराखंड में लेक्चरार के पद पर उनके दामाद अनिल गोयल का सिलेक्शन कराने के नाम पर अठारह लाख रुपए की मांग की थी। पीड़ित ठाकुर दास ने आरोपी विनोद कुमार को सोलह लाख रुपए दे दिए और दो लाख रुपए नौकरी लगने के बाद देने तय हुआ था। जब पीड़ित के दामाद की नौकरी में सिलेक्शन नहीं हुआ तो पीड़ित ने आरोपी विनोद कुमार से रुपए मांगे तो आरोपी ने देने से मना कर दिया।
यू पी एस सी से कॉलेज लेक्चरर की परीक्षा पास की थी, लिखित परीक्षा पास की थी। उसका इंटरव्यू होना था। मेरे मकान में एक विनोद अवाना नाम से गुर्जर, जो संडपुरा का रहने वाला है, वो किराए पर रहता था। उसने मुझसे कहा कि मेरी सचिन पायलट से बहुत अच्छी पहचान है, मैं तुम्हारे दामाद का उत्तराखंड में सिलेक्शन कॉलेज लेक्चरर के लिए करा दूंगा, इंटरव्यू में पास करा दूंगा। इसके एवज में तुम्हें मुझे अठारह लाख रुपए देने पड़ेंगे। तो मैंने कहा मेरे पास अठारह लाख रुपए तो नहीं है, परंतु धीरे धीरे उसने मुझको सोलह लाख रुपए पर एग्री कर लिया और मैं उसके घर पर सोलह लाख रुपए दे के आया।
दिनांक बीस एक दो हज़ार को बाड़ी न्यायालय ए सी नंबर तीन से एक प्रवाद थाना पर प्राप्त हुआ। उस प्रवाद में ठाकुरदास और रामजीलाल वैश्य निवासी औधबाड़ी ने प्रवाद में लिखाया था कि मेरे दामाद की नियुक्ति के लिए, कॉलेज नियुक्ति के लिए विनोद गुर्जर संडपरा, जो पूर्व में उसके मकान में किराए पर रहता था, उसने अट्ठारह लाख रुपए का सौदा तय किया था। उसके बाद में सोलह लाख रुपए उसने ले लिए, दो लाख रुपए पोस्टिंग हो जाने के बाद के वायदा हुआ था इनका, और उसके दामाद की नियुक्ति नहीं हो पाई और अठारह लाख रुपए उन्होंने सोलह लाख रुपए हड़प लिए।
वहीं धौलपुर में कड़ाके की ठंड का सितम लगातार जारी है। घना कोहरा और कड़ाके की ठंड ने लोगों को घरों में कैद रहने के लिए मजबूर कर दिया है। हाईवे पर वाहन चालक गाड़ियों की हेडलाइट जलाकर रेंगते हुए दिखाई दिए। आमजन के साथ साथ जानवर भी परेशानी में दिख रहे हैं। वहीं बीते दस दिन से सूर्य भगवान के लोगों को दर्शन दुर्लभ हो गए हैं। सर्दी से गेहूं की फसल में फायदा माना जा रहा है तो वहीं सरसों और आलू फसल में नुकसान बताया जा रहा है। कोहरे के चलते हाईवे पर बीस मीटर की दूरी तक देख पाना मुश्किल हो जाता है। शीतलहर और कड़ाके की सर्दी ने लोगों के जनजीवन को बेहाल कर दिया है।
कई दिनों से जो सैपऊ इलाके में हमारे उपखंड में जो सर्दी का प्रकोप चल रहा है, कोहरा पड़ रहा है, ये किसानों के लिए, फसल के लिए बहुत ही हानिकारक है। कुछ किसानों कुछ फसलों के लिए तो ये लाभदायक भी है, जैसे गेहूं है, गेहूं के लिए तो ठीक है, लेकिन सरसों है, आलू है और कई फसलें हैं, रोकड़ फसलें आती हैं जो किसानों के लिए, जिनसे वो अपना पैसा कमा सकता है, उनके लिए बहुत ही हानिकारक सिद्ध हो रहा है।
मेरा नाम मुकेश कुमार मीणा, मैं चीफ कमर्शियल क्लर्क के पोस्ट पे कार्यरत हूँ और इंक्वायरी में काम कर रहा हूँ। और यहाँ पे गाड़ियों की स्थिति काफ़ी ख़राब थी, काफ़ी फोग था यहाँ पे, फोग की वजह से और कुछ कल रिटलमेंट हो गया था गाड़ी मालगाड़ी का, उसकी वजह से काफ़ी गाड़ियाँ लेट है और बुरी कंडीशन है, मतलब गाड़ियों की काफ़ी लेट है।